हेलो, इस वीडियो में हम google sheet और माइक्रोसॉफ्ट एक्सेल दोनों में अंतर क्या है इसके बारे में यहाँ पे जानेंगे। तो सबसे पहले google sheet और माइक्रोसॉफ्ट एक्सेल दोनों लोकप्रिय स्प्रेडशीट प्रोग्राम है और दोनों एक जैसा काम करते हैं, इनके फीचर्स एक जैसे हैं, फिर भी इसमें कुछ बुनियादी अंतर है। इनको हम यहाँ पे करेंगे कि इन दोनों में क्या डिफरेंस है, इसको हम यहाँ पे करेंगे। तो सबसे पहले फर्स्ट जो अंतर है वो है google sheet एक क्लाउड आधारित स्प्रेडशीट प्रोग्राम है, वही माइक्रोसॉफ्ट एक्सेल डेस्कटॉप सॉफ्टवेयर है। तो ये एक पहला अंतर हमारे पास आ गया। दूसरा जो इसमें अंतर है वो है google sheet सभी डिवाइसेस के लिए एक रूप में एक्सेस होती है, लेकिन माइक्रोसॉफ्ट एक्सेल यूज़र्स के हिसाब से अलग-अलग रूप में उपलब्ध होता है। दूसरा ये डिफरेंस है। इसके बाद अगला डिफरेंस जो है वो है google sheet के कुछ फंक्शन जैसे पिवट टेबल और डेटा टूल्स माइक्रोसॉफ्ट एक्सेल की तुलना में कमज़ोर हैं और ज़्यादा डेटा हैंडल करने की क्षमता नहीं है। एक ये भी इसमें डिफरेंस है। इसके आगे अगला डिफरेंस जो है google sheet का हमेशा अपडेट वर्जन यूज़र इस्तेमाल करते हैं, माइक्रोसॉफ्ट एक्सेल में ये संभव नहीं है। तो ये भी दोनों में एक डिफरेंस है। इसके बाद अगला डिफरेंस जो है google sheet क्लाउड आधारित है, इसलिए थर्ड पार्टी ऐप्स के साथ तालमेल ज़्यादा तेज और सुगम है। माइक्रोसॉफ्ट एक्सेल में रुकावटें हैं। तो ये कुछ डिफरेंस थे जो कि google sheet और माइक्रोसॉफ्ट एक्सेल के बारे में थे। इस वीडियो में हमने google sheet और माइक्रोसॉफ्ट एक्सेल के कुछ डिफरेंस के बारे में जाना। अगर आपको मेरी ये वीडियो अच्छी लगी तो प्लीज़ सब्सक्राइब माय चैनल। धन्यवाद।